गुड़ ओडिंग इस्टूटेंट्स तो पच्चों मैंने आपको सोशल में आई मीन पॉलिटिकल में इसे प्रीविस क्लै। तो इसे प्रीविस क्लैस में हमने अफ्रीकन sommes स्किरंड ने पढ़ा था फ्रीकन गुलाम, जब गुलाम, गुलामी का टाइम था न, लोग एक देश के उपर राज कर लेते थे, तो इसी तरीके से अमेरिका ने क्या किया, जो अमेरिकन्स थे, वो कुछ अफ्रीकन्स को क्या करे, गुलाम बना कर यहां पर लिया आए, अब जब गुलामी खतम हुई, जब यह तो क्या हुए, जब वो कुछ वही रह गए, तो उनका नाम रख दिया, अफ्रीकन्स, ठीक है, और वो कैसे थे, ब्लैक पीपल थे, और जो अमेरिकन्स थे, वो कैसे है, वाइट पीपल है, अमेरिकन्स कैसे है, वाइट पीपल, तो जो वाइट पीपल थे, वो क्या करते थ और और उनको बिना बात कि उन्हों मारते ते बिना बात कि मतलब कुछ पी इशुज कर लेते थे वह छी के तो अफ्रेकन अमेरिकन ने अपने लिए अपनी राइट्स के बारे में भी मांग ची सरकार से कि हमें भी राइट्स मिलने चाहिए आकर यह कानून के थुरू अपने राइट्स की बात करते थे तो उनको वो नहीं देते थे और यह भी है कि जब वो बस में ट्राइवल करते थे मैंने आपको पताई थी नहीं कि जब वो बस में ट्राइवल करते थे तो उनको बैक सीट को बैठना परता था और कभी-कभी उनको बैक सी अफ्रीकन अमेरिकन वूमें जो रोजा पार्क है वो अफ्रीकन अमेरिकन क्या है एक वूमें है टाइड फॉर्म लॉंग डे एट वर्क शी रिफ्यूस तो गिव अप हर सीट ऑन बस तो वाइट मैं ऑन फन दिसंबर 1955 तो वह अपनी एक स्टोरी बताती है कि मतलब यहां पर पूरे दिन काम करने के बार वह बहुत ठकी हुई थी तो वह बस में बैठी हुई थी तो उन्होंने अपनी सीट क्योंकि वह पूरे दिन ठकी हुई थी तो उन्होंने अपनी सीट एक वाइट मैं को देने से मना कर दी किसको देने से मना कर दी उन्होंने वाइट मैं को देन तो यह बताते हैं कि उनका मना करना उनका मना करना इसने क्या कर दिया उस दिन से उस दिन से क्या हुआ बहुत ही एक श्रीन लड़ाई चालो हो गई किसने कर दिए अपरिकन अपार ने अपनी राइड्स के प्रती चालू कर दिया, आंदोलन चालू कर दिया कि हमें भी अपने राइट्स वापस चाहिए, हम भी अपने राइट्स चाहिए, क्या हुआ हमारे पूरवज गुलाम थे, लेकिन अब तो हम आजाद है ना, अब तो हम एक democratic country में रहते हैं, जब हम एक democratic country में रहते हैं, तो ज and which came to be known as, क्या बुला गया उसे, civil rights movement, civil rights movement, क्या हुआ जब ये, उन्हों ने इस बात के लिए मना किया, तो और लोगों के अंदर भी क्या है, उन्हों ने बहुत उनके साथ, उनको अनिकवली फ्रीट किया गया, सारे लोग वैसे ही गुस्से में थे, बस कोई ढून रहते है कि उन्हें मौका मिले, और मौका मिलते ही, वो अपनी rights की मांग करें, तो उन्हें ये मौका मिला, और सारे लोगों ने इसके प्रतिय का अंदूलन चलाया, और जिस अंदूलन का नाम था, civil rights movement, क्या नाम है, civil rights movement, the civil rights act of 1964, provided discrimination on the basis of race, religion, और national orism, तो क्या हुआ, कि उसके बाद एक act बना, उस act का नाम है, civil rights act, क्या बना, civil rights act, अब बना 1964 में, उसने ये खतम किया, कि जाती के आधार पर, धर्म के आधार पर, या फिर वो कहां से origin हुए है, उनका origin क्या है, अब ही वो रह रहे हैं, कहां? उस बाद से नहीं, उनका origin क्या है, उस बाद से कोई भी बेदवाद नहीं होगा, उन चीजों को लेकर कोई भी बेदवाद नहीं होगा, जैसे जो African, Americans थे, वो थे कहां के अफरीका के थे तो जब वो अफरीका के थे तो इसके बेस पर कोई भी भेदवाब उनके साथ नहीं किया जाएगा और यह भी कहा गया उसमें उस राइट में यह भी कहा गया कि अब जो सारे जो स्कूल्स है वो सारे बच्चों के खोल रिये जाएंगे जो अफरीका नमारकन से उनके बच्चों के लिए वो स्कूल्स खोल दिये जाएथे क्योंकि उनके लिए पहले especially schools थे, अलग schools थे, white people के लिए white people के बच्चों के लिए अलग schools थे और black people के बच्चों के लिए अलग schools थे, लेकिन अब ऐसा नहीं था, अब सारे schools सभी बच्चों के लिए full दिये गए थे However, despite this, a majority of frequent Americans continue to be among the poorest in the country लेकिन क्या था इन सबके बावजूर भी इन सबके बावजूर भी जो black people थे जो black people थे या मतलब हम कह सकते हैं जो African Americans थे वो क्या थे वो पूरी country में पूरे देश में सबसे जादर गरीब थे सबसे जादर क्या थे वो करीब थे Most African Americans, children can only afford to attend government schools that have fewer facilities and to only qualified teachers as compared to white students who either go to private schools or live in areas where the government schools are as highly rated as private schools तो यह बताया गया वहाँ पर यह बता रहे हैं इस लाइन में कि जो mostly जो जो African Americans थे वो क्या थे गरीब थे तो जो उनके parents थे वो उनके बच्चों को अपने बच्चों को government schools में ही पढ़ा पाते थे और ऐसे government schools में जहां पर जादा facilities नहीं थी जाप और जादा qualified teachers नहीं थी बहुत ही कम qualified teachers थी तो वो अपने बच्चों को जादा अच्छे सिक्षा नहीं दे पा रहे थे because they are poor they were poor ठीक है लेकिन जो white students थे मतलब जो white people थे जो उनके बच्चे थे वो private school जाते थे या फिर उन एरियास में जहां रहते थे जहां पर जो government schools है वो mostly किसी जैसे है बहुत ही अच्छी है qualified teacher है उसके अंदर उस private school जैसे ही वो है लेकिन उन्हें यह हुआ कि उन्हें civil rights act के दोरान उन्हें rights मिल गया कि उनके साथ कोई भी बेद्वाब नहीं करेगा उन्हें सब जगे जाने का दिकार है सारे schools में वो अपनी बच्चों को पढ़ा सकते हैं किसी भी school में ठीक है तो इस तरीके से रोजा पाक्स की वज़े से उन्होंने इस अनुनल को आगे बढ़ाया बहुत सारे लोग इसमें चुट गए सारे अफ्रीकन अमेरिकन से चुट गए और उन्होंने अपने लिए अधिकार के लिए वो लड़े ठीक है आई पास समन में सभी बच्चों को चलिए अब आगे बढ़ते हैं देखें क्या है एक्जप्ट इंडियנ कॉंसिटुटूशन देखें जो हमारा इंडियन कॉंसिटूशन है भारती सम्मिधान उसमें आर्टिकล 15 में मैंसे कुछ लिया गया है और कुछ आपको आर्टिकल 15 के बारे में समझाये गया है देखी क्या है आर्टिकल 15 प्रोविजन ओफ portion of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex, or place of birth मतलब यहां पर यह है कि जो चाति के आधर पर धर्म के आधर पर या लंग के आधर पर या फिर प्लेस अधर पर जो भी क्या किया जाता है बेद्वाब किया जाता है यहां पर इस आर्टिकल में बताया है कि उस पर वेदवाब करना क्या है निशेद है मना है फर्स्ट क्या है दे स्टेट शेल नॉन डिस्कुमिनेट अंगेंस्ट एनी सेटीजन और ग्राउंड ओन्ली ओफ रिलीजन रेस कास्ट सेक्स प्लेस ऑफ वर्द और और एनी ऑप दैं तो क्या लिखा है कि जो स्टेट है जो किसी भी सिटीजन को क्या करेगी भीदवाब उसके साथ नहीं करेगी किसके आधार पर किसके आधार पर उसके साथ भीवाब नहीं किया जाएगा जाती के आधार पर उसके धर्म के आधार उसके लिंग के आधार पर कि वह स्ट्रिलिंग है या पूर्लिंग है कि हमने पूर तो इस तरीका के कोई भी भेदवाब किसी भी सिटीजन के साथ नहीं होना चाहिए No citizen shall on grounds only of religion, race, caste, sex, place of birth और any of them be subject to any disability, liability, restriction और condition with regard to क्या है किसी भी सिटीजन को उसके जाती के आधार पर, उसके धर्म के आधार पर उसके लिंग के आधार पर किसी जोकले मना नहीं करनी चाहिए मना नहीं होगी, access to shops, public restaurants, hotels and places of public entertainment मतलब उनके सभी धर्म के लोगों को, सभी जाती के लोगों को चाहिए वो स्त्री लिंग है, चाहिए वो पूर लिंग है, किसी भी लिंग के है या फिर किसी भी उनका place of worth कोई भी है, place of worth मतलब जो उनकी जन्म भूमी है, जहां से उन्होंने जन्म लिया है, तो उनकी पोच्छाता होगी कि हर एक दुकान पर वो जा सकते हैं किसी भी public restaurant में वो जा सकते हैं cसे भी होonnों में बहुँ जा सकते हैं वह भी public entertainment का वर कोई जगे हैं वहाँ पर जासो सकते हैं हर एक जाति के लोग हरे धर्म के लोग हर एक लिंग के नो सब प्रीलिंग के लोग वहां पर जा सकते हैं और कहां the use of Wails Tanks P प्लेस रोट सेफ इसकों है तुट यसेना की सब मंतैं होली और और अइसकों का सकते हैं या फिली प्लिक रिसijke ऑड़े का सुट्वाइब जो भी पॉबल्मी की घरता हैं कर सकता है तो यह बत बताता है आर्टिकल 15 धर कोई भी परसलंके साथ भीधाब नहीं किया जाता है और ऐसका नहीं दूतंगा असके साथ किया जाता है तो हम गोड्ड जा सकते हैं और शिकाय दर्ज कर सकते हैं आई बार समन में चलिए अब आगे बढ़ते हैं सब्सक्राइब नेक्स्ट टॉपिक है जैलन्ज ओफ डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी का चैलेंच No country can be described as being completely democratic हम नहीं कह सकते हैं कि कोई भी country पूरी तरीके से democratic है क्योंकि देखो democratic का मतलब मैंने आपको बता है democracy का मतलब होता है कि democracy होता है कि एक ऐसी सरकार जो लोगों के लिए हो लोगों के दोवारा हो और लोगों के लिए ही काम करें है ना उसे choose भी किसली किया है लोगों नहीं choose किया है तो ऐसे देश में क्या होता है जो government होती है जो सरकार होती है उसका फाम होता है कि वो अपने देश के हर एक नागरिक के बारे में सोचे अपने देश के हर एक नागरिक को सारे rights दे उनके welfare के बारे में सोचे कि उनके लिए क्या अच्छा है सब तरीके के बारे में सोचना उनको सारी facilities प्रोवाइट करवाए तो इन सब चीजों के बारे में सोचना government का काम है तो कोई भी country पूरी तरीके से हम नहीं कह सकते कि वो पूरी तरीके से democratic है क्योंकि हमने पढ़ा कि बहुँ सारी democratic country में अभी भी equality को लेकर issues चल रहे है क्योंकि हम कानून change कर सकते हैं कानून की नजर में सब बराबर है लेकिन लोगों की नजर में क्या है जो high people है जो high caste को block करते हैं वो low caste को क्या मानते हैं छोटा मानते हैं inferior मानते हैं there are always communities and individuals trying to expand the idea of democracy and push for a greater recognition of equality on existing as well as new issues क्योंकि देखों क्या होता है वो पूरी तरीके से complete क्यों नहीं हो पा रहे है क्योंकि हमारे क्योंकि क्या है ना कि डेमोक्रेसी से हमने expect हमारे जादा है डेमोक्रेसी से जो expectation है वो क्या है जादा है कुछ ऐसे communities होती है जो हमेशा डेमोक्रेसी को उसके idea को expand करने की कोशिश करती रहती है कि अब हमें थोड़ी से equality मिल गई तो अब हमें और अच्छे से equality मिलनी चाहिए अब हमें और अच्छे से मिल गई तो अब हमें और अच्छे से मिलनी चाहिए तो इस तरीके से हमारे demands भरती जाती है तो जब demands भरती जाती है तो अब क्या है हमें equality मिल गई तो और greater equality के लिए push करेंगे हमें equality मिल गई तो अब वो democracy को और equality के लिए push करेंगे तो इससे क्या है कि democracy के लिए challenges भरते चले जाएंगे क्योंकि हमारी expectation उससे खतम होंगी नहीं और हम उसको expand करते चले जाएंगे तो वो complete कभी होगी नहीं Central to this is the struggle for the recognition of all persons are equal and for dignity to be maintained मतलब अभी भी सारे लोग equal है और या फिस सारे लोगों की जो dignity है जो उनकी शान है जो उनकी इस्जत है उसको maintain रखना उसके लिए अभी भी क्या चल रहा है struggle चल रहा है मैंने आपको बताया अभी भी उसके issues है और यह struggle चलता रहे गर चलता रहे क्योंकि कानून बदल जाएंगे और यह भी है हमारी expectation भरती चली जाती है हम उसको और expand करना चाहेंगे in this book you will read about how this issue of equality affects various parts of our daily lives lives in democratic India तो हमने पढ़ा है इस chapter में कि equality का मतलब यहीं नहीं है कि हमें right to vote मिल गया equality बहुत तरीकी की है बहुत basis पर inequality की जाती है तो इसको खतम करने में इसको खतम करने का struggle चल रहा है as you read this chapter these chapters think about whether the equality of all persons and their being able to maintain their dignity is upheld तो हम दें देखा इस chapter बें और भी आप इससे आगे भी चैप्टेंसे उनमें भी equality के बारे में पढ़ेंगे और अच्छे से समझेंगे और यह हमें पता चलेगा कि किस तरीके से सारे लोगों की equality सारे लोग इक्वल है और उनकी dignity को किस तरीके से maintain किया गया है ठीक है तो यह chapter बच्चों आपको यहीं finish होता है I hope आपको इस chapter समझ में आया होगा now आज आपको यहीं work है पूरा chapter अच्छे से पढ़ेंगे आप तो बच्चों यह है chapter 1 के question answers कितने question answers है फाइव आपको इनको अपनी notebook में note करना है और learn करना है ठीक है बाबाई